धनबाद के राजगंज में एक अनोखा मामले सामने आया है। एक लड़की अपने प्रेमी के आवास के दरवाजे पर 50 घंटे से भी अधिक समय से धरने पर बैठी है। वो जिद पर है कि वो लड़के से शादी करके ही रहेगी और इधर लड़का है कि घर से फरार हो गया है। राजगंज के महेशपुर गांव निवासी उत्तम महतो कथित रूप से प्रेम करता था। इन दोनों में लगभग चार साल से प्रेम प्रसंग चल रहा था। इस बात की जानकारी दोनों के परिवार वालों को भी थी। जब युवती ने शादी के लिए प्रेमी पर दबाव बनाया तो वो इनकार करने लगा। वो लगातार बहाना बनाते रहा। जब युवती को कोई रास्ता नहीं दिखा तो वो अपनी दादी और कुछ लोगों के साथ अपने प्रेमी के गांव राजगंज के महेशपुर पहुंचकर उसके घर के बाहर गेट पर बैठ गई, जिसके बाद उत्तम तो फरार हो गया और घर वालों ने घर का दरवाजा बंद कर दिया। लड़की की मांग है कि उत्तम से उसकी शादी कराओ, घर में रहने की जगह दो, लेकिन उत्तम के घर वालों ने लड़की को घर में घुसने नहीं दे रहे। लड़की उत्तम के घर के बाहर धरने पर बैठी है। इसकी जानकारी मिलने के बाद स्थानीय मुखिया पहुंचे और लड़की को समझाने का प्रयास किया, लेकिन लड़की कुछ सुनने को तैयार नहीं है। बहुत समझाने बुझाने के बाद मुखिया की पहल पर उसने भोजन ग्रहण किया। गांव वालों ने उसे सहारा दिया, कंबल आदि का सहारा दिया। अलाव जलाकर इस कड़ाके की ठंड में उसे राहत देने की कोशिश की जा रही है। मुखिया ने दोनों परिवार से बात कर मामले को सुलझाने की कोशिश की, लेकिन बात नहीं बनी। लड़की का कहना है कि एसएसएलएनटी महिला कॉलेज में उत्तम से मुलाकात हुई और ये मुलाकात प्रेम में बदल गई, लेकिन अब उत्तम शादी से इनकार कर रहा है। मुखिया ने इसकी सूचना राजगंज पुलिस को दे दी है। अब देखना है इस मामले में आगे क्या होता है। धनबाद से ब्यूरो रिपोर्ट।